कुत्ते ने हमला कर दिया या चाहे एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, 10-15 पेशेंट आ जाएगा एक घंटे के अंदर। सरकार से हमारे को कुछ सहयोग नहीं इसमें।
खेजड़ली रेस्क्यू सेंटर अभ्यारण्य के रूप में घोषित हो।
गणी मैं गरिमा और आप देख रहे हो jhalko rajasthan और आज मैं आई गई हूँ खेजड़ली गांव रे एक रेस्क्यू सेंटर में जिको श्री माता अ, अमृता देवी जी रे ट्रस्ट हूँ चाले है अटे भामाशाह रे मदद हूँ चाले है अटे। इस रेस्क्यू सेंटर में आपने कितना ही सारा हिरण दिख जाएला, मोर दिख जाएला, नीलगाय दिख जाएला, खरगोश दिख जाएला और ए हैंग जानवर वह है जिका कठे हूँ कठे ही, अ, घायल होने आया है, कदी रो एक्सीडेंट हो गया है कि नहीं कोई दूसरो जानवर खाई गयो है तो घायल हो गयो है। तो इस रेस्क्यू सेंटर में आसपास जितना भी गांव है वटे अगर कोई भी जानवर घायल हो जावे तो वह रेस्क्यू सेंटर में लावे या इन्हें सूचना दे देवे तो ये जाने लेने आवे और पछे वेणो इलाज करे। कई है इरी पूरी कहानी, कदू चालू करियो, कई है इरे पीछे रो मकसद, वो आपा जानाला आज रे वीडियो में। ठे आप कदे सु रेस्क्यू सेंटर खोल राख्यो?
ये 2018 में, 2011 में गवर्नमेंट का बनाया हुआ है। जोधपुर जिले के अंदर 21 रेस्क्यू सेंटर खुले हुए, मतलब गवर्नमेंट का कोई अभी चालू नहीं है।
अच्छा।
ये भामाशाह से 2018 में चालू किया मैंने, 3-4 लोग शामिल होके यहाँ रेस्क्यू सेंटर भामाशाह के सहयोग से ये चालू किया है।
कई कई जानवर है अटे कट्ठू आप लाओ, कई है इरी पूरी बात आप अगर बता सको माने।
इसमें अभी 40 तो हिरण है, 4 नीलगाय है, खरगोश है, न, साइबेरियन है, मतलब कछुए है, हर प्रजाति के पशु पक्षी जो घायल होते हैं हर गांव में, खेत में, जो बरसात के टाइम ये हिरण ज़्यादा घायल होते हैं तो वहाँ से हमारे पास फ़ोन आ जाते हैं, उनको वहाँ से यहाँ ला के हम इलाज करते हैं, इसको इलाज करके रेडी करते हैं। ज़्यादा स्वस्थ जल्दी हो जाता था उसको बाहर छोड़ देते हैं और ये आधा अंदर में, आधा लोग तो यहाँ रेस्क्यू कर देते हैं एंड कई जगह हम गाड़ी लेके वहाँ से रेस्क्यू करके लेके आते हैं बस।
केड़ा केड़ा घायल आपने मिले, एक्सीडेंट हुआ, कई कई हो जावे वेणे साथे, आप बता सको?
जो घायल से न, कुत्ता काट लेते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, उसमें तो 80% बचने का बहुत संभावना कम होती है। और घायल जो गाड़ी के एक्सीडेंट से होता है उसका कोई पाँव टूट जाता है, जैसे आपने अभी एक बताया black buck है, उसका 3 पैर ही है, एक पैर वो टूट गया तो उसका ऑपरेशन करके रेडी किया है, एक वो विकलांग है। मैं स-, स-, जैसे छोटा बड़ा कोई, अ, एक पैर टूट गया, एक सींग टूट गया, कोई गर्दन मरोड़ दी, ऐसे उसका इलाज करके ठीक कर देते।
तो एने घायल होना और कई कारण हो सके है, रोड माते जावे तो गाड़ी तेज आवे यूं हो सके या यूं ही खुला घूम रहा एरे वास्ते भी हो सके?
नहीं, खुला घूमने से ज़्यादा तो सुहाना की मतलब कुत्ते उसका हमला बहुत ज़्यादा होते हैं। बरसात के अंदर तो अभी ये बरसात होने दो, एक घंटे के अंदर कम से कम 10-15 पेशेंट आ जाएगा एक घंटे के अंदर इतना। और रोड क्रॉस करते समय, अभी हाईवे रोड है, क्रॉस करते समय वहाँ गाड़ी के एक्सीडेंट भी हो जाते।
तो आप कई अठू एने ठीक करने कटे और जंगल वंगल में छोड़ो या पछे अठे यानी सेवा करो, अठे ही रखो?
नहीं नहीं, ये ज़्यादा जल्दी हो जाता ना, उसको हम ज-, जंगल के अंदर छोड़ देते हैं।
अच्छा।
और ज-, काफ़ी टाइम लगते हैं उसको मत-, ट्रीटमेंट होने में, तो उसको हाथ में चना ही खिलाना पड़ता है, रिजका देना पड़ता है मुंह के अंदर से, जैसे ऐसे कर कर तो एक महीना ये हाथ में चना लेने लग गया तो हम यहाँ उसको यहीं रखते। क्या करें, बाहर छोड़ेंगे तो ये तो जंगल के अंदर जाएगा नहीं, आदमी के पास जाएगा, ये बोलेगा वहाँ चले जाएगा तो उसका शिकार हो जाएगा।
तो, अ, अबार और कई कई सुविधा है आपने रेस्क्यू सेंटर में, वो बता सको?
हमारे सुविधा है, एक तो गवर्नमेंट का डॉक्टर है जो 10 बजे से 5 बजे तक रहता है, और फिर बाद में हम प्राइवेट डॉक्टर बुलाते हैं। और दूसरा सरकार से हमारे को कुछ सहयोग नहीं इसमें, एक गार्ड दिए हुए सरकारी जो दस बजे से लगा के पाँच बजे तक रहते हैं। दूसरा हम तीन लोग हमारे संस्था के हैं, जो हमारी संस्था बनी हुई है, संस्था के हिसाब से भामाशाह के सहयोग से ये काम सब भामाशाह के सहयोग से बनाया। आप देख रहे हो ये टीन सेट है चारों तरफ का, सब भामाशाह से काम हुआ है।
तो कई कई कमियां हैं जी कि आप चाहो कि सरकार अगर मदद कर दे तो पूरी हो जाए ला अपने रेस्क्यू सेंटर में।
एक तो ऐसे है कि ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर चौबीस घंटे डॉक्टर मिल जाए तो बहुत अच्छे, क्योंकि घायल तो रात हो और दिन हो कोई टाइम नहीं देखता है, वो इसलिए एक डॉक्टर की सुविधा है। और एक अच्छा वार्ड जैसे कोई हम इलाज कर सके, अभी मिट्टी के अंदर इलाज कर रहे हैं, नीचे फर्श नहीं है, वो भी है। हर सब तरह की सुविधा है जीव जंतुओं के लिए होनी चाहिए, बिल्कुल है नहीं।
अ, आप अपील कर सको हमारे चैनल के थ्रू सरकार ने, अगर जिको भी देख रही है प्रशासन, अगर वो वीडियो देख रहा है।
मैं rajasthan सरकार से ये आशा करते हैं कि खेजड़ली रेस्क्यू सेंटर एक बहुत अच्छा रेस्क्यू सेंटर बन रहा है, उसमें अभी हर तरह की सुविधाएं है, मतलब प्राइवेट से जो सरकार चाहती है तो हमारे साथ मिलकर ये बहुत अच्छा एक रेस्क्यू सेंटर बनता है, जो चौबीस घंटे डॉक्टर की सुविधा है। जैसे वन्य जीवों को हर लाने के लिए एक एम्बुलेंस हो, एम्बुलेंस भी नहीं हम भामाशाह से मंगवाते हैं और पैसे दे के रेस्क्यू करते हैं, तो एक एम्बुलेंस है, डॉक्टर की व्यवस्था है, हर तरह की व्यवस्था हमारे साथ मिलकर ये काम करते हैं, तो ये एक बहुत अच्छा खेजड़ली रेस्क्यू सेंटर बनने जा रहा है।
जो आज तो लोग इंसान वास्ते भी नहीं सोचे हैं, पर आप इतना सारा कर रहा हो इन वास्ते और बहुत अच्छा लागो हो देखने, बहुत बहुत धन्यवाद।
हम ढाई साल से ये रेस्क्यू सेंटर चला रहे हैं, हम भामाशाह से चला रहे हैं, ये बिल्कुल फ्री में सेवा दे रहा हूँ मैं, चौबीस घंटे फ्री सेवा दे रहा हूँ ढाई साल के अंदर। और हर जगह से लाना करना वो चारों तरफ मैंने, मेरे साथ में तीन चार लोग हैं, जैसे श्याम जी है, राम स्वरूप जी है और महंत शंकरदास जी, हमारे अपने मंदिर के देखे खेजड़ली महंत के शंकरदास जी, वो अपनी गाड़ी से रेस्क्यू करवाते हैं। जैसे ऐसे सहयोग मिलकर हम ये रेस्क्यू सेंटर चला रहे हैं। श्री माता अमृता देवी पर्यावरण जीव रक्षा संस्थान ये संस्था बनी हुई है, उसके सहयोग से हम ये चला रहे हैं।
हम भी चाहते हैं कि, कि ये खेजड़ली रेस्क्यू सेंटर अभ्यारण्य के रूप में घोषित हो, क्योंकि आज तारबंदी जाली उसकी वजह से हिरण बहुत ज़्यादा मर रहे हैं।
आज रो मानो वीडियो आपने केड़ो लागो बताई जो जरूर। इन वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। जो अठे, अ, सुविधा नहीं है वह सरकार रे थ्रू एने आ सुविधा मिल सके और आप रे वीडियो शेयर करनू हो सके, कमेंट करने और बता सको आप कि एडी और कौन सी जगह है जी कि आप जानो और माने चैनल रे माध्यम देखनी चाहो। Subscribe करना मत भूल जो jhalko rajasthan रे चैनल ने। जय हिंद, जय rajasthan.